यूपी के उन्नाव जिले में कड़ाके की ठंड के चलते अब जानवर भी परेशान होने लगे हैं। इसी बीच उन्नाव से एक चौंका देने वाली तस्वीर सामने आई है। दरअसल यहाँ ठंड से ठिठुरते एक सांड ने बैंक में शरण ले ली। ये सांड एसबीआई मुख्य शाखा के अंदर घुस गया, जिसके बाद कर्मचारियों और उपभोक्ताओं में अफरा तफरी मच गई। कड़ी मशक्कत के बाद बैंक से सांड को बाहर निकाला जा सका। इस मामले को लेकर समाजवादी पार्टी के मुखिया और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने आवारा पशुओं के मामले को उठाते हुए और बीजेपी के द्वारा किए गए काम को लेकर भी योगी सरकार पर निशाना साधते हुए तंज कसा है। अखिलेश यादव ने बुधवार को एक्स पर सांड के बैंक में घुसने का वीडियो शेयर करते हुए लिखा, सांड की क्या गलती है?........किसी ने कह दिया होगा कि भाजपा सबके खाते में 15 लाख रुपए दे रही है, तो वो भी भ्रम और बहकावे में बैंक पहुंच गया होगा। वहीं सपा ने एक्स पर पोस्ट किया, हाल-ए-उत्तर प्रदेश- बैंक में भी घूम रहे सांड.......उन्नाव में एसबीआई बैंक में घुसा सांड कैश काउंटर पर पहुंचा। भाजपा सरकार में सड़कों पर तो सांड का उत्पात था ही, अब बैंक का ग्राहक भी बन गया। यूपी को सांड प्रदेश बनाने पर तुले भाजपाई। साथ ही सपा चीफ ने कहा, राज्य में किसान आवारा पशुओं की समस्या से परेशान हैं। आज बिजली महंगी है, हमारे किसानों को अपना खेत तार लगा के बचाना पड़ रहा है। स्वास्थ्य सेवाएं ठप हो चुकी हैं, अस्पतालों में इलाज नहीं है। सपा सरकार में जिन मेडिकल कॉलेजों को बनाया गया था वो भी आज नहीं चलाए जा रहे हैं। अब बड़े पैमाने पर लूट भाजपा सरकार में हो रही है। 2024 में बीजेपी की हार होगी। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने निवेश को लेकर कहा कि निवेश के जो सपने दिखाए कि उत्तर प्रदेश में 40 लाख करोड़ का निवेश आएगा, कितना निवेश पहुंचा है और उससे कितनी नौकरी, कितने लोगों को रोजगार मिला है, ये सरकार के पास कोई डाटा नहीं है। आइए सुनवाते हैं क्या कुछ अखिलेश यादव ने कहा।
आज बिजली महंगी है, हमारे किसानों को अपना खेत बचाना पड़ रहा है तार लगा करके, स्वास्थ्य सेवाएं ठप हो गई हैं, अस्पतालों में इलाज नहीं है। इस सरकार ने एक भी जिला अस्पताल ऐसा नहीं बनाया है जिसमें गरीब का इलाज हो पाए। बड़े-बड़े मेडिकल कॉलेज बनाने की बात तो कही, समाजवादी सरकार में जिन मेडिकल कॉलेजों को बनाया गया था वो भी आज मेडिकल कॉलेज नहीं चलाए जा रहे हैं। और फिर निवेश के जो सपने दिखाए थे कि ब-, उत्तर प्रदेश में 40 लाख करोड़ का निवेश आएगा, उत्तर प्रदेश में कितना निवेश पहुंचा है और उस निवेश से कितनी नौकरी, कितने लोगों को रोजगार मिला, ये सरकार के पास कोई डेटा नहीं है। और अब तो दूसरे प्रदेश के लोग भी निवेश के लिए उद्योगपतियों को बुला रहे हैं। जो उद्योगपति उत्तर प्रदेश सरकार में जब यहाँ पर इन्वेस्टमेंट मीट हुई थी, उन्होंने भरोसा दिलाया था कि यहाँ पर निवेश करेंगे। आज वही उद्योगपति दूसरे प्रदेशों में निवेश कर रहे हैं और दूसरे प्रदेशों में निवेश का संकल्प ले रहे हैं।